हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। तो दोस्तों, आज जो हम बात करने वाले हैं वो रेलवे के अंदर एएलपी टेक्नीशियन हो, एनटीपीसी हो, जेई हो, ग्रुप डी हो, जो भी कैंडिडेट हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर है। नई वैकेंसी 2022 की अनाउंस हुई है यहाँ पर। और जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि वैकेंसी बहुत ज़्यादा आने वाली है अभी, तो जीडीसी की बात मैं करने वाला हूँ, क्योंकि आपने देखा होगा आपका जून अट्ठाईस मई के लगभग एक लेटर जारी किया गया था रेलवे बोर्ड के द्वारा, जिसमें सारे जोनल रेलवे और प्रोडक्शन यूनिट को ये निर्देश दिए गए थे कि जीडीसी और एलडीसी के थ्रू जितने भी खाली पद हैं उनको भरा जाए। तो उसी के बाद में दोबारा से लेटर जारी किया गया जून के अंदर, मिड ऑफ जून के अंदर। तो उसके बाद में यहाँ पर एक्शन में आते हुए जो कि डब्ल्यूसीआर के अंदर यहाँ पर वैकेंसी आई, वेस्ट सेंट्रल रेलवे, काफ़ी यहाँ पर एक्टिव आपका आरआरसी आरआर जो जोन है, तो इसके अंदर आपकी जीडीसी की वैकेंसी निकल कर आई है, एनटीपीसी की, जिसके अंदर अगर आपने रेलवे में आप फिलहाल एएलपी हो या टेक्नीशियन हो या फिर आप अगर एनटीपीसी के अंदर भी हो तो भी आप फॉर्म भर सकते हो, जेई हो तो भी फॉर्म भर सकते हो, ग्रुप डी में हो तो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। ये सिलेबस क्या रहता है जीडीसी का, जो भी छात्र जैसे आगे दूसरे जोन वाले जो, जो फॉर्म भरेंगे, आगे वैकेंसी आने वाली है सभी जोन में धीरे धीरे देख इस साल के एंड तक काफ़ी जोन में आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी और अगले साल में भी आपको काफ़ी वैकेंसी देखने वाली मिलने वाले है जीडीसी और एलडीसी के थ्रू। तो इसके अंदर क्या योग्यता रहती है, क्या सिलेबस रहता है, क्या आयु रहती है, पद भी यहाँ पर कितने हैं और जो यहाँ पर एलिजिबल है वो फॉर्म भरें, और पूरी डिटेल से मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आगे की अपडेट यहाँ पर आपको दी जाएगी। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, RRC WCR west central railway Jabalpur की तरफ से वैकेंसी निकल कर आई है जीरो वन दो हज़ार बाईस के नाम से। देख सकते हो जीडीसी जीरो वन दो हज़ार बाईस आपका नाम है। और एनटीपीसी अंडर ग्रेजुएशन और आपकी ग्रेजुएशन दोनों की वैकेंसी है। छः जुलाई की डेट में नोटिफिकेशन जारी किया गया है। डेट ऑफ पब्लिकेशन देख सकते हो छः जुलाई है और ऑनलाइन फॉर्म है वो आठ जुलाई से चालू होंगे और अट्ठाईस जुलाई तक आप फॉर्म है वो भर सकते हो। तो देख सकते हो ये आपकी general department competitive examination GDC के अंदर वैकेंसी है, जिसमें आपको जितने भी रेलवे कर्मचारी है अगर इसके बराबर लेवल के, जैसे कि जिनका लेवल है जिस पोस्ट के लिए आप फॉर्म भर रहे हो उसके बराबर लेवल ग्रेड पे पे आप काम कर रहे हो या उससे नीचे ग्रेड पे पे आप काम कर रहे हो तो इसमें आप फॉर्म भर सकते हो। सिर्फ और सिर्फ आरपीएफ को छोड़ के, आरपीएफ वाले जीडीसी और एलडीसी के अंदर फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ये मैं आपको बता दूं एक बार। जितने भी यहाँ पर जो आरपीएफ के कांस्टेबल या सब इंस्पेक्टर जो भी यहाँ पर हैं वो एएसआई वगैरह वो इसमें फॉर्म नहीं भर सकते हैं। जो भी जीडीसी की वैकेंसी आती है चाहे वो किसी भी जोन की हो, इस जोन का जो नियम है वो सभी जो जोन में लागू होगा, तो जितने भी एक्स्ट्रा जोन वाले हैं वो भी इस video को पूरा देख लें। तो एनटीपीसी ग्रेजुएशन पोस्ट जो है इसमें देख सकते हो स्टेशन मास्टर लेवल सिक्स की पोस्ट है, यानी कि सबसे बड़ी पोस्ट है वो आपकी लेवल सिक्स की पोस्ट है, जिसमें अगर आप जेई भी हो तो भी आप फॉर्म भर सकते हो क्योंकि आपका सेम ग्रेड पे है। तो आपको अगर हो सकता है आपको जेई अच्छा नहीं लगे और आपको यहाँ पर स्टेशन मास्टर जॉब अच्छा लगता हो तो आप फॉर्म भर सकते हो और इसमें क्वालिफाई भी कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ पर जो स्टेशन मास्टर है पैंतीस हज़ार चार सौ बेसिक रहने वाला है, ए टू मेडिकल चाहिए और आठ वैकेंसी यहाँ पर रखी गई है। इसके बाद में नंबर दो senior commercial cum ticket clerk की वैकेंसी है, टीसी वगैरह भी आता है इसके अंदर, तो ये अच्छी वैकेंसी है, अड़तीस वैकेंसी है, उनतीस हज़ार दो सौ यहाँ पर बेसिक है, लेवल फाइव अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की आपकी नौकरी है और बी टू मेडिकल स्टैंडर्ड इसमें चाहिए। इसके बाद में सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की जो वैकेंसी है उसमें आपकी उनतीस हज़ार दो सौ ही यहाँ पर बेसिक है, ये टाइपिस्ट है, यानी कि इसमें आपकी टाइपिंग मांगी जाएगी, ये चीज़ ध्यान दे। नो वैकेंसी है इसमें, C two medical, medical standard इसमें कम मांगा जाएगा, इसमें टाइपिंग मांगी जाएगी। तो ये जो आपके पोस्ट हैं तीन पोस्ट, ये आपके ग्रेजुएशन पोस्ट है। इसके बाद में ट्वेल्थ पास जो वैकेंसी है वो कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क है, जिसमें लेवल थ्री इक्कीस हज़ार सात सौ बेसिक बी टू यहाँ पर स्टैंडर्ड चाहिए और तीस वैकेंसी है। अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट है, तो इसमें आपका उन्नीस हज़ार नौ सौ लेवल टू की वैकेंसी है। इसमें टेक्नीशियन वाले जो ग्रेड थ्री हैं वो फॉर्म भर सकते हैं, तो इसमें सी टू मेडिकल चाहिए, आठ वैकेंसी है। जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की वैकेंसी है, उन्नीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वैकेंसी है और इसमें भी आप सी टू मेडिकल चाहिए, फॉर्म भर सकते हो। यानी कि टाइपिंग वाले की बात करें तो टाइपिंग की यहाँ पर टोटल एक ग्रेजुएशन के अंदर है सीनियर क्लर्क की और एक आपकी अकाउंट्स क्लर्क और जूनियर क्लर्क, दो ये तीन वैकेंसी है, इसमें आपकी टाइपिंग चाहिए, बाकी वैकेंसी में आपकी टाइपिंग नहीं चाहिए। स्टेशन मास्टर में आपका साइको टेस्ट होगा, ये जो आपका है वो चीज़ ध्यान दें। और जो टोटल वैकेंसी है वो पचपन आपकी ग्रेजुएशन और छियासठ वैकेंसी है वो आपकी ट्वेल्थ पास वालों की है डब्ल्यू सी आर के अंदर। अब जहाँ पर जो अदर जो भी देखते हैं तो आपका है योग्यता वगैरह है वो यहाँ पर नीचे दिया गया है, जो नीचे नीचे है उसके अंदर आपका बताया गया है कि क्या कुछ इसके अंदर देख सकते हो, ग्रेजुएशन है और आपका कौन-कौन इसके अंदर हैंडीकेप वगैरह फॉर्म भर सकते हैं वो भी यहाँ पर दिया गया है। तो ये आपका यहाँ पर जैसे ट्वेल्थ पास है, पचास परसेंट नंबर आपके होने चाहिए, ये आपका योग्यता दिया गया है जितने भी पद हैं इनका। तो जैसा कि मैं आपको स्टार्टिंग से बताता आ रहा था, जीडीसी की जो वैकेंसी रहती है इसमें जो rrb की योग्यता रहती है जो है वो सेम की सेम इसमें रहती है। अगर आपने एक दिन पहले भी ज्वाइन किया है तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो, आपको कोई मनाही नहीं होगी। तो ये चीज़ है आपके लिए बेनिफिट इस चीज़ का रहेगा कि अगर आपने एक दिन पहले भी ज्वाइन किया, जीडीसी वैकेंसी आ गई तो आप ग्रुप डी, चाहे आपको ट्रैक मेंटेनर मिला हो, चाहे आपको पॉइंट्समैन मिला हो, चाहे आपको कोई भी पोस्ट मिला हो, उससे आप डायरेक्ट आप स्टेशन मास्टर भी बन सकते हो, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट भी बन सकते हो, सीनियर कल क्लर्क कम टिकट क्लर्क भी बन सकते हो। तो ये चीज़ है, ये आपको मौका देता है रेलवे जीडीसी के थ्रू। और इसमें अगर हम बात करें सिलेबस का और एज का, तो एज यहाँ पर रखा गया आपका एक सात दो हज़ार चार से बाद में ना जन्मा हो और आपका जनरल वाले उन्नीस सौ बयासी से पहले ना जन्मे हो, यानी कि बयालीस साल जनरल की एज है, सैंतालीस साल एस सी एस टी की है और पैंतालीस साल ओबीसी की एज यहाँ पर रखी गई है एक सात दो हज़ार बाईस के अनुसार। तो ये अलग अलग जोनल की अलग अलग वैकेंसी आती है तो उस टाइम में रहता है, पर एज आपकी यही रहती है बयालीस, पैंतालीस और सैंतालीस साल। तो ये यहाँ पर है। इसके बाद में बात करें अगर सिलेबस की, आपकी सिलेबस और पेपर की, तो पेपर आपके ऑनलाइन होते हैं। सीबीटी एग्जाम यहाँ पर दिया गया है, देख सकते हो। W C R R R C W C R यहाँ पर आपकी वैकेंसी करवा रहा है। और इसके बाद में जो योग्यता है वो यहाँ पर आपका बता दिया, जो कंप्लीट योग्यता जिन्होंने कर रखा है, अपीयरिंग वाले छात्र फॉर्म ना भरें, इसमें यह बताया गया है साफ साफ। जैसे कि आपने आप मानो फाइनल में हो आप ग्रेजुएशन में, तो आप फॉर्म नहीं भर सकते। तो ये चीज़ है। W C R dot Indian railways dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप जाके आप फॉर्म भर सकते हो। बात करें सिलेबस की, तो मैं आपको बता रहा था सिलेबस आपका सेम एन टी पी सी वाला सिलेबस रहता है। तो इसमें देख सकते हो मैथमेटिक्स के अंदर न्यूमेरिक सिस्टम है आपका, ये जो भी आपका L C M H C F, आपका अनुपात समानुपात परसेंटेज, मिश्रण, समय और कार्य, समय और दूरी, आपका एस आई सी आई, तो ये जो आपका आर आर बी वाला जो सिलेबस है सेम का सेम इसमें रहने वाला है। इसके बाद रीजनिंग आपको देख सकते हो, आपका रीजनिंग के टॉपिक दिए गए। इसके बाद जी के यहाँ पर दिया गया है, नेशनल और इंटरनेशनल जी के, टेंथ स्टैंडर्ड की लाइफ जो साइंस है वो आएगी इसमें आपकी C B S E level वाली। तो ये चीज़ है। तो ये सारी चीज़ें आपकी रहने वाली हैं इसमें सिलेबस के तौर पे। और 40% जनरल वाले कैंडिडेट है और ओबीसी वालों के लिए 30% और एससी वालों के लिए 30% और एसटी वालों के लिए 25% नंबर लेकर आना ज़रूरी है। फिर ही वो आपका जो साइको टेस्ट है उसके अंदर आपके आगे फॉर्म आप साइको टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। और साइको टेस्ट में टी स्कोर होता है, टी स्कोर 42 नंबर आपका होना चाहिए। तो ये चीज़ है। और फिर वही आपका 70-30 के रेशियो से आपकी स्टेशन मास्टर की कट ऑफ बनेगी। टाइपिंग टेस्ट है, उनको टाइपिंग टेस्ट होगा उनका, जो भी यहाँ पर 25 वर्ड प्रति मिनट आपका हिंदी का रहेगा और इंग्लिश के लिए आपका 30 वर्ड प्रति मिनट रहेगा पीसी के अंदर। तो ये चीज़ यहाँ पर टाइपिंग है। नॉर्मलाइजेशन भी यूज किया जाएगा अगर आपका एक से ज़्यादा शिफ्टों में अगर आपका एग्जाम होता है तो यहाँ पर आपका नॉर्मलाइजेशन मेथड भी यूज किया जाएगा। अब ये किस प्रकार से कितने क्या क्वेश्चन आएंगे वो इसमें यहाँ पर नहीं बताए गए हैं, तो वो आप मान सकते हो जैसे कि एनटीपीसी प्री जो एग्जाम आपका हुआ था सेम वैसा ही पैटर्न का एग्जाम होगा और सिर्फ एक ही एग्जाम इसमें होता है। बाकी आगे और नोटिस जारी करके हो सकता है कुछ और चेंजमेंट हो, पर फिलहाल के लिए आपको बता दिया मैंने जीडीसी के लिए आप आरआरबी की योग्यता वाले फॉर्म भर सकते हैं और सेम सिलेबस रहता है, कोई भी हो सभी इसमें फॉर्म भर सकते हैं, सेम ग्रेड पे और नीचे ग्रेड पे वाले फॉर्म भर सकते हैं, चाहे वो ग्रुप डी हो, चाहे एएलपी टेक्नीशियन हो, चाहे जो भी हो। आपको कोई और डाउट हो तो नीचे कमेंट कीजिएगा और इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।